हेलो गाइस, आपको मैं ये Honey bee की आज फुल वीडियो अपलोड कर रही हूँ। जो जो इसमें मैंने मटेरियल यूज़ की है या कोई एसेसरी वगैरह यूज़ की है, वो आपको मैं सब डिटेल में बता रही हूँ। और ये देखो, जो आप ये फ्लावर देख रहे हैं, ये मैंने cement से ही बनाया है, रेता और cement को मिक्स करके ये फ्लावर मैंने बनाया है, ये वाला। और ये जो मैंने इसके अपने ईयर बनाए हुए हैं, ये मैंने वाल पुट्टी यूज़ की यहाँ पर बस और यहाँ पर हैंड पे। बाकी ये cement और रेता का ही, रेता में यूज़ करा हुआ सब कुछ। जो जो मैंने आपको यूज़ किया है ना, जो जो चीज़ें, तो आपको मैं फुल वीडियो भी बताती हूँ उसमें। और ये जो वायर होती है ना, एक ना काली सी तार आती है, उसके बीच वाली मैंने उसको कट करके ये तार निकाली है, जो बड़े आराम से ये बैंड वगैरह भी हो जाती है। तो इसके मैंने पर बनाए, ये हैंड मैंने ये दूसरी वाले वायर के बनाए हैं, इस वाली इसके। तो ये जो मैंने यहाँ पर बैलेंस बनाने के लिए अपना यूज़ किया, ये सिलाई होती है ना जो जिससे हम स्वेटर वगैरह बनाते हैं, ये यू, उसके लिए यूज़ की हुई है। तो आपको चलो मैं अब फुल डिटेल में बताती हूँ जो जो मैंने मटेरियल यूज़ किया है। सबसे पहले गाइस आप ये वाला मटेरियल आप नोट कर लेना। ये देखो, ये वाली जो रेता है ना, ये ब्लैक वाली में आती है। एक वो आती है येलो रंग की थोड़ी शेड होती है, वो शायद मेरे ख्याल में चुनाई में यूज़ होती है, जैसे ईंटों ईंटों के बीच में लगाते हैं ना, ये प्लस्तर वाली है। तो आप देख लो। और ये cement है जिससे हम घर वगैरह काफ़ी चीज़ें बनाते हैं। और ये मेरे ना बच्चों की ना बॉल थी, तो ये काफ़ी हार्ड है, तो मैंने इसको कट किया। तो ये वाली मैं मार्केट से लेके आई थी। ये कटोरी है अपना मिट्टी के लिए, और ये एक बोतल है। ये वाली बोतल आप, ये अपना सिरके वाली बोतल आती है ना, ये उप, ये ऐसे है, ये वाली चीज़, ये वाली चीज़। तो मैंने इसको बीच में से काट दिया था, तो जो इसकी शेप में आ गई ये चीज़। देखो, सबसे पहले आपने पता क्या करना गाइस, इन दोनों को आपने लेना है पानी में मिक्स करके। अगर आपको देखो एक्चुअली ना cement पे डिपेंड करता है ना, cement कितना बढ़िया है उस हिसाब से आपसे, जैसे आपने जितना बनाना है, जितनी रेता लोगे उससे जितनी, अगर तीन आपने कटोरी रेता ली है तो अगर अच्छा वाला cement है तो डेढ़ कटोरी यूज़ कर सकते हो cement, नहीं तो एक बहुत है। ये आप पे देख लेना अगर आपको मिल जाता हो अच्छा। तो ये जैसे आपने इसको पहले cement और रेता से भरना है, जो आपने बनाओगे ना, सबसे पहले आपने ऑयल लगाना है इन सभी में। ब्रश की हेल्प से लगा लो, जिस मर्जी जो भी आपके पास ऑप्शन हो, आप उसको पहले ऑयल लगाना। अगर आप ऑयल नहीं लगाओगे तो ये cement और रेता इसको फिक्स हो जाएगा, या तो आपको काट के निकालना पड़ेगा या तोड़ना पड़ेगा। तो इससे बेटर है कि आप इसको पहले इन तीनों ही प्रोडक्ट को, इसको नहीं, ये वाली चीज़ को छोड़ के बाकी इन सभी में ऑयल लगा लेना आप। ये मतलब कौन सा भी आपके पास ऑयल हो, वेस्ट ऑयल हो, जो सा मर्जी हो, एनी मतलब जो सा मर्जी हो, ठीक है। फर्स्ट ये बात होगी, ठीक है। उसके बाद आपने इसमें ये वाला मिश्रण तैयार करके इसमें डाला। सबसे पहले आपने ये वाली चीज़ को कट करना है। इसका कट करने का ये ऐसे, इसको तो मैंने गर्म चाकू से मतलब कि करके ना यहाँ से काटा है, और इसको मैंने रेगमार आता है, आपको मैं वो भी दिखा देती हूँ। ये वाला रेगमार आता है, तो आप इसको इसमें रगड़ोगे ना तो ये अपना ऐसा हो जाएगा, बड़े आराम से इजीली हो जाता है। इसका मैं आपको बाद में बताती हूँ रीज़न क्या है। आपने घोल वगैरह बना लिया जो भी है, तो उसके बाद आपने इसको ऐसे रखना है। ये चीज़ हाँ आपने बैलेंस करनी है। ये देखो आ गई ना बैलेंस, ये देख लेना। इसको थोड़ा इसको थोड़ा उठा देना, किसी चीज़ के नीचे बैलेंस कर देना। तो आपने फिर उसके बाद ये जो वायर है ना, आपने जो जो पर बनाने हैं या ईयर बनाने हैं, जो भी मतलब मतलब हाथ वगैरह बनाने हैं, क्योंकि पैर तो आपको या सरिये के बनेंगे या फिर सिलाई वगैरह के। मैं अगर आप, मुझे लग रहा है कि आप ना सरिया ही यूज़ करना, सरिया से बहुत मजबूती हो जाती है। वायर पहले आपने ऐसे रखनी है, जैसे आपने वायर रखी आधी, ये अपने ईयर के लिए हो गए, और यहाँ पर आपने पर वगैरह बनाने हैं, पर के लिए रख लेनी है और हाथ के लिए रख लेनी है। मतलब आपको वायर मतलब चाहिए, ये देखो एक, ये दो, ये तीन, तीन हिस्से आपने कटिंग करके तो यहाँ पर यूज़ करने हैं। और ये वाले दो हिस्से हैं ना, यहाँ पर ये यूज़ करने हैं सेकंड वाले में, ये पहले ही करने हैं। मतलब आपने जब मतलब मसाला तैयार किया ना, इसमें पहले सबसे पहले मसाला इसमें भरना है, फिर इसमें भरना है, फिर इसमें भरना है, फिर जो ये तीन वाले हैं ना, फिर तीन वाले में भर के ना, तीन वाले में भर के तो इनको आपने यहाँ ये वाला पहले कवर किया, ये वाला कवर किया, ये वाला कवर कवर किया, फिर इसको इसमें डालना, फिर ऊपर ऐसे रख देना है। ये वाला, ये वाली चीज़ है ना, ये वाली कटिंग वाली, इसको ऐसे रखना है ताकि ये जो डंडा है ना, ये पाइप सी, तो बीच में मतलब बैलेंस बन जाए। उसके बाद इसमें भरा आपने मसाला, इसमें भर के आपने ऐसे इसको ऊपर रख देना है।
ठीक है, ये देखो, ये आपकी honeybee वो तैयार हो जाएगी। इसको धूप में दो तीन दिन जितने दिन भी रखोगे, दो दिन बाद आपको धीरे धीरे ना आपने इन चीज़ों को ऊपर से उठा लेना है। तो फिर नीचे से भी जो यहाँ से हल्का हल्का गैप रह जाएगा, आप किसी भी ब्रश की हेल्प से मसाला बना के नैरू मतलब ज़्यादा cement लगा के ना ये वाली चीज़ को ऐसे ऐसे करके ना ऐसे ऐसे करके हल्के हल्के हाथों से गुलाई देते जानी है यहाँ यहाँ से। ये देखो, तो ये देखो आप ये वाली अगर ये बो, बोतल वाला का ऊपर वाला हिस्सा है ना वो नीचे करना है, तो अपना ये ऊपर करना है, नीचे वाला ऊपर करना है। तो आप देखना honeybee की शेप इतनी सुंदर आ जाएगी, जैसे आप देख सकते हो। ये देखो मेरी। उसके बाद ये वाला पार्ट है, आपके पास कोई भी खाली डिब्बा वगैरह डस्टबिन का हो तो आप उसको पहले ऑयल ज़रूर लगा लेना। ऑयल लगा के उसके बीच में बीच में मसाला डाल के तो अपना जितना भी आपको हाइट चाहिए। एक्चुअली तो ये हाइट तो काफ़ी है, मेरे ख्याल में दो फीट के तकरीब है ही है। ये हाइट काफ़ी बनाई हुई मैंने, दो फुट।